जय हिंद, जय भारत। Army Achievers के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, रैली भर्ती निकल चुकी है किसके लिए? nursing assistant, जो कि होने वाले हैं परमानेंट रेगुलर कैडर। दोस्तों, इसके अंदर आपको चार साल की सर्विस नहीं है, टोटल आपको जितनी रेगुलर कैडर की नौकरी होती है उतनी ही आपको नौकरी मिलेगी। मैं इसके लिए पूरा डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, जिसके अंदर मैंने आपको सारी जानकारियां बताई थी। कल ही मैंने ये वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ए टू जेड जानकारी बताई थी, मगर ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि कमेंट्स में पूछ रहे थे कि कौन कौन से स्टेट की जो है भर्तियाँ आ चुकी है और जो nursing assistant की भर्ती एएमसी सेंटर में खुली हुई है, तो क्या इसमें दोस्तों ओपन भर्ती वाले भी जा सकते हैं क्या, अदर सेंटर वाले भी जा सकते हैं क्या? तो बहुत सारे डाउट है nursing assistant से रिलेटेड, तो इस वीडियो में मैं क्लियर करूँगा। और दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि रिलीजियस टीचर जो कि परमानेंट होने वाला है उसके बारे में भी मुझे डिटेल से बताओ, तो आप कमेंट करना, मैं इसके बारे में पूरा डिटेल से आपको पढ़ा दूंगा, बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो आगे हम बात करेंगे दोस्तों कौन कौन सी जगह में कौन कौन से स्टेट्स की भर्ती निकल चुकी है। तो सबसे पहले जो निकली हुई दोस्तों दिल्ली की, जो कि आईआरओ दिल्ली के अंदर है, इंडिपेंडेंस जो है रिक्रूटमेंट ऑफिस है दिल्ली, यहाँ की रैली भर्ती का नोटिफिकेशन निकल चुका है, ऑनलाइन भी स्टार्ट हो चुके हैं। दोस्तों यहाँ पे जो जोन अम्बाला है, हेडक्वार्टर आरटीजी जोन अम्बाला, वहाँ की निकल चुकी है। जेडआरओ चेन्नई की निकल चुकी है, जेडआरओ बेंगलोर के अंदर nursing assistant की निकल चुकी है। और इसके अलावा nursing assistant का मतलब है दोस्तों एएमसी वाले nursing assistant और दोस्तों आरवीसी वाले nursing assistant दोनों की निकल चुकी है। मतलब कि दोस्तों जो वेटरनरी वाले हैं वो भी इसमें भर्ती हो सकते हैं। अब इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे दुर्ग छत्तीसगढ़, इसकी भी निकल चुकी है। Headquarter recruitment zone Kolkata, Jalandhar cantt, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जयपुर की भर्ती निकल चुकी है और बिहार झारखंड की जो रिक्रूटमेंट रैली है उसके अंदर भी आ चुकी है। नॉर्थ ईस्ट के अंदर दोस्तों जो सात स्टेट हैं उनकी सभी की आ चुकी है। और दोस्तों यहाँ पे हेडक्वार्टर रिक्रूटमेंट जोन पुणे, इसकी भी आ चुकी है। तो ये किसकी है? nursing assistant की जो भी भर्तियाँ अभी तक निकल चुकी है उन सभी के यहाँ पे दोस्तों आप मैं बता देता हूँ एक बार इन्फॉर्मेशन के लिए कि आ चुकी हैं। अभी मैं बता दूँ दोस्तों कि क्या इसमें छूट मिलने वाली है। तो दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो नया वाला रखा गया है उसमें दो साल की आपको छूट दी जाएगी। अगले साल से दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल तक बच्चे इसमें भर्ती हो सकते हैं रेगुलर कैडर के बेसिस पे। कितनी पेमेंट मिलेगी एक बार आपको बता दूंगा। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको बनवा लेने हैं। सोल्जर, टेक्निकल nursing assistant और nursing assistant वेटरनरी। ठीक है दोस्तों, एएमसी में जाएंगे और आरवीसी में जाएंगे, इन दोनों ही सेंटर में ये बच्चे जाएंगे। आपको टेंथ प्लस टू यानी कि बारहवीं पास होना रहेगा। आपके पास जो सब्जेक्ट है दोस्तों वो साइंस होने चाहिए, साइंस में मैथ नहीं होना चाहिए। साइंस में आपके पास होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश और दोस्तों पचास प्रतिशत का एग्रीगेट, चालीस प्रतिशत हर सब्जेक्ट में आपके पास मार्क्स होने चाहिए। साथ ही साथ अगर आपके पास में बायोलॉजी नहीं है तो दोस्तों आपके पास ट्वेल्थ में क्या होना चाहिए, बोटनी या फिर जूलॉजी होना चाहिए, तब जाके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मैथ अगर आपके पास है, पीसीएम है, तो दोस्तों आपके पास एक बायोलॉजी सब्जेक्ट एडिशनल भी अगर है तो भी चल जाएगा। ठीक है, मगर प्योर पीसीएम वाले बच्चे टेक्निकल इसके लिए नहीं जा सकते। ये टेक्निकल दूसरा है, वो टेक्निकल दूसरा होता है जिसमें ईएमई और सिग्नल में जाते हैं बच्चे। अब बात करते हैं दोस्तों और भी एक एडवांस चीज़ आपको बता दूं कि और कौन कौन सी ऐसी भर्तियां होने वाली है जो कि परमानेंट बेसिस पे होगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो सिपाही डी फार्मा की भर्ती होती है, सिपाही फार्मा की मेडिकल कॉर्प्स के अंदर, उनकी भी जो भर्ती होने वाली है वो परमानेंट होगी। उसके लिए आपको टेंथ प्लस टू या इक्विवेलेंट पास होना पड़ेगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश के साथ में। और दोस्तों साथ ही साथ आपको डी फार्मा होना चाहिए पचपन प्रतिशत के एग्रीगेट के साथ में। इसके अलावा दोस्तों सर्वे ऑटोमेटेड कार्टोग्राफर होता है जिसको बोलते हैं सर्वे ऑटो कार्टो।
इंजीनियर्स कोर्प के अंदर ही भर्ती होते हैं, ठीक है। इंजीनियर कौन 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 सी है, एक तो बीईजी सेंटर है, एमईजी सेंटर है और एक बीईजी रुड़की वाला सेंटर है। इन तीनों सेंटर में जाएंगे जो सर्वे ऑटो कार्टो वाले बच्चे इंजीनियर्स के हैं, उनके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन बीए बीएससी मैथ के साथ में होनी चाहिए, तब जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों आपको ट्वेल्थ पास तो होना ही रहेगा, और वो भी किससे, मैथ साइंस के साथ में, मैथ सब्जेक्ट आपके पास होना ही चाहिए। 20 से 25 साल तक की उम्र वाले बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं और सिपाही डी फार्मा के लिए 19 से 25 वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। इनमें कहीं छूट की रिलैक्सेशन नहीं दी गई है। दोस्तों junior commission officer religious teacher, अभी ये भर्तियां खुली नहीं है दोस्तों, nursing assistant की खुल चुकी है, बाकी भर्तियां खुली नहीं है, खुलेगी तो मैं बताऊंगा, आपको सिर्फ तैयार रहना है, इसलिए मैं बता दे रहा हूं कि ये भर्तियां परमानेंट रहेंगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जूनियर कमीशन जो रिलीजियस टीचर होते हैं, आरटी जेसीओ जिसे कहा जाता है, इसके बारे में मैं अगला वीडियो लेके आने वाला हूं। अगर आप बताएंगे तो कि क्या होते हैं, कैसे होते हैं, कैसे बनते हैं, कौन कौन सी इसमें ट्रेड होती है और कौन कौन से दोस्तों इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई का कैसे बनते हैं, वो सारा मैं बता दूंगा अगर आप कमेंट करोगे तो। दोस्तों यहाँ पे जो आरटी जेसीओ है उसका भी नोटिफिकेशन आता है और मैं उस नोटिफिकेशन के हिसाब से आपको बता दूंगा अगले वीडियो में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ कैटरिंग जेसीओ की होती है, आर्मी सर्विस कॉर्प्स जिसको एएससी बोलते हैं, आर्मी सर्विस कॉर्प्स के अंदर दोस्तों कैटरिंग जेसीओ डायरेक्ट भर्ती होती है, उसके लिए आपको टेंथ प्लस टू पास होना रहेगा, साथ साथ डिप्लोमा या सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए दोस्तों कम से कम एक साल का, तब जाके आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और वो कौन से सब्जेक्ट में होना चाहिए, कुकरी, होटल मैनेजमेंट या फिर कैटरिंग टेक में आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों 21 से 27 साल वाले बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तब तक तो आप डिप्लोमा आराम से कहीं ना कहीं से बना ही सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हवलदार एजुकेशन, आर्मी एजुकेशन कोर्स के अंदर जो आर्मी के अंदर मास्टर जी होते हैं, हवलदार एजुकेशन कोर्स के होते हैं जो पढ़ाते हैं आर्मी वालों को, उनके लिए दोस्तों यहाँ पे 20 से 25 साल तक की एज रिक्वायरमेंट होती है। और ग्रुप एक्स ग्रुप वाई होता है, ग्रुप एक्स के लिए M A, M S C, M C A, B A, B S C, B C A ये होना चाहिए। और दोस्तों आपके पास ग्रुप वाई के लिए B C, B S C, B A, B C A और दोस्तों ये यहाँ पे I T और बी एड, बी एड तो होना ही चाहिए, दोनों के लिए बीएड तो कंपलसरी है क्योंकि पढ़ाने के लिए आपको बीएड का नॉलेज होना चाहिए। तो दोस्तों ये है परमानेंट जॉब जो आने वाले टाइम में अभी परमानेंट बेसिस पे होने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ कि ये जो भर्तियां खुली है जो कि ज्वाइन indian army की वेबसाइट पे है, उसको आपको लॉगिन करके आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से मिलेगी ये भर्ती। मगर जो एएमसी सेंटर में रिलेशन वाले बच्चे हैं जिनके पिताजी या भाई फौज में हैं, उनके लिए दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के लिए रिक्रूटमेंट दो हज़ार बाईस at the rate join dot A M C इस वाले वेब जो ईमेल आईडी है इसके ऊपर डॉक्यूमेंट भेजने से आपका रजिस्ट्रेशन होगा। ठीक है दोस्तों, दोनों ही भर्तियाँ सेम हैं, सिर्फ अलग अलग है कि एक में रिलेशन वाले जाएंगे, एक में ओपन वाले जाएंगे। दोस्तों इसकी जो भर्ती में आपको जो पैसे मिलेंगे वो रेगुलर कैडर के हिसाब से मिलेंगे, जैसा कि मैंने कल के वीडियो में क्लियर कर दिया था कि दोस्तों कितनी आपको पेमेंट मिलेगी, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने पूरा डाला हुआ है। आपको साठ हज़ार पर मंथ तक की अप्रोक्स सैलरी मिलेगी। बारह महीने के हिसाब से आप लोग सात लाख बीस हज़ार तक इसमें पेमेंट अर्न कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट कौन कौन से लेके जाना है एक बार रीचेक जरूर करें जाने से पहले। डिटेल डॉक्यूमेंट वीडियो मेरा आने वाला है जिसके अंदर मैं आपको ए टू जेड डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा, कैसे एफिडेविट बनता है, कैसे बनाना है, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, तो उस वीडियो के लिए आप तैयार रहना। दोस्तों एडमिट कार्ड, बीस photograph, education certificate, affidavits, affidavits इस तरह का होता है, दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर टाइप करवा के बनवाना होगा। इसके अलावा दोस्तों नेटिविटी, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, गांव के सरपंच से रेसिडेंस प्रूफ, कास्ट सर्टिफिकेट, धर्म का प्रमाण पत्र, कैरेक्टर के तीन सर्टिफिकेट होते हैं दोस्तों, जो कि गाँव का सरपंच, पुलिस और स्कूल से बनेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड, पैन कार्ड और आपके बैंक अकाउंट की पासबुक, जिसमें आपको ये साठ हज़ार रुपये महीने आएंगे, वो वाली आपको एक बैंक की पासबुक लेके जाना है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, एनसीसी और रिलेशन, ये तीनों बोनस मार्क्स के लिए है, इनमें आपको बोनस मार्क्स मिल जाएंगे। इंडेमनिटी बॉम्ब और टैटू सर्टिफिकेट, अगर किसी के पास टैटू है तो वो टैटू सर्टिफिकेट बनवा के लेके जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये सारे आपको ओरिजिनल दो अटेस्टेड फोटोकॉपी लेके जानी है जरूर से। तो दोस्तों आप नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना, कमेंट करोगे तो आरटीजेसीओ के बारे में डिटेल वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, ऑल द बेस्ट.